हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Engineers Wallah पर। और जैसा आप सभी को पता है कि यार Rrb का भी जो है वो माहौल चल रहा है और Rrb की फाइनली जो टेक्नीशियन की जो वैकेंसी है, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुका है। ऑलरेडी आपको पता है शॉर्ट नोटिस जो पहले ही आ चुका था। अब इसके बाद में बारी है Rrb JE और एसएससी की बारी है, तो वो भी बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अपन बात करते हैं आज के सेशन के अंदर कि जो टेक्नीशियन वाला नोटिफिकेशन है उसमें कितनी वैकेंसी आई है, क्या क्या eligibility criteria है, कौन कौन इस फॉर्म को भर सकता है, वो सारी हम बात यहां पर करने वाले हैं। तो देखो यहां पर आपको सभी को दिख रहा होगा Rrb ने जो है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट कर दिया है, किसका, रिक्रूटमेंट ऑफ टेक्नीशियन। और टेक्नीशियन के अंदर अगर हम बात करें तो यहां पर जो नंबर ऑफ वैकेंसीज है या कब से आपका फॉर्म स्टार्ट होने वाला है, अगर हम बात करें ओपनिंग डेट अगर आपको दिख रही होगी तो ये जो ओपनिंग डेट है आपके पास में 9 तारीख से ना, ध्यान रखना 9 मार्च से जो है आपका फॉर्म है वो स्टार्ट होने वाला है, यानी कल से ही जो है आपकी फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी। और उसके बाद में आपके पास में 8 तारीख तक जो है 8 अप्रैल तक, यानी टोटल मिला के आपके पास में एक महीना है, एक महीने के अंदर आप फॉर्म फिलिंग जो है वो कर सकते हैं। इसके बाद में अगर हम बात करें करेक्शन जो है आपके पास में, अगर मान लो आप जो है अगर आप मॉडिफिकेशन अगर आप करते हो कुछ भी, तो यहां पर ध्यान रखना 9 तारीख को जो है 9 से लेकर 18 के बीच में आप करेक्शन है वो कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना यहां पर पूरा लिखा हुआ है कि the date of modification window for the correction application from payment of modification fees. ध्यान रखना जो भी आपके पास में मॉडिफिकेशन फी आपको मॉडिफिकेशन करना है वो 9 से 18 के बीच में आप कर सकते हैं। लेकिन यहां पर यार वैकेंसी आपको दिख रही होगी और वैकेंसी जो है आपको पता है बल्क में जो है वैकेंसी है वो आई हुई है आपके लिए। अगर आप देखोगे यहां पर तो नंबर ऑफ वैकेंसी जो है वो कितनी वैकेंसी है वो है आपके पास में 1092। ध्यान रखना टेक्नीशियन ग्रेड 1 सिग्नल के लिए, और एक वैकेंसी जो है वो 1092। लेकिन आपको सभी को बताता हूं कि यार ये सबसे जो बेस्ट अपॉर्चुनिटी है ये इलेक्ट्रॉनिक्स वाले स्टूडेंट के लिए। तो यहां पर ये जो 1092 जो वैकेंसी है इसमें सिग्नल की जो वैकेंसी है, अभी हम बात करेंगे कि इसमें और कौन एलिजिबल है, बाकी इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए तो ग्रेट अपॉर्चुनिटी यहां पर है। इसके बाद में अगर टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड की अगर हम बात करें तो यहां पर देखो ग्रेड 1 में आपका जो पेमेंट है वो भी अच्छा खासा होने वाला है, 29,200 आपकी सैलरी होगी, लेवल 5 की आपके पास में जॉब होगी और ग्रेड थर्ड में 19,900 रुपए आपको मिलेंगे और लेवल 2 की आपके पास में वैकेंसी होगी। यहां पर एज की बात करें 18 से लेकर 36 ईयर के जितने भी कैंडिडेट से जितने भी आप स्टूडेंट हो आप अप्लाई कर सकते हो 18 से लेकर 36 साल के बीच में अगर आपकी उम्र है, और ये 18 से लेकर 33 साल तक कौन सा जो टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड है। तो ये एज क्राइटेरिया आपको ध्यान रखना है। अगर आप इस एज के बीच में आते हैं तो डेफिनेटली जो है आप क्या कर सकते हो, आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। अगर हम बात करें यहां पर देखो एज रिलैक्सेशन की भी बात की इन्होंने, this includes a relaxation for 3 years in age beyond the prescribed limit as one time measure due to the COVID-19 pandemic. ध्यान रखना ये जो एज आपको दी हुई है इस एज में 3 साल का जो है वो आपको रिलैक्सेशन दिया है। और उन्होंने साफ लिखा है कि कोविड की वजह से जो है आपको पता है वैकेंसी नहीं आ पाई थी, कोविड की वजह से जो वैकेंसी है वो नहीं आ पाई थी, आपको सभी को पता है। तो उसकी वजह से उन्होंने बोला है कि हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पर 3 ईयर का जो है वो रिलैक्सेशन है वो हम आपको देके चल रहे हैं। तो 3 साल का आपके पास में रिलैक्सेशन है, आप यहाँ पर ये वाली चीज भी यूज कर सकते हो जो भी स्टूडेंट अगर इस लिमिट से बाहर जा रहे हैं ना। नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें तो यहां पर समझना, नेक्स्ट अगर हम बात करें इसके बाद में तो समझना यहां पर जो है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन और आपको क्या क्या दिए गए हैं, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो है वो आपको और क्या क्या दिए गए हैं समझना। नेक्स्ट अगर हम बात करें, आपको बोला हुआ है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन के अंदर प्लीज रीड the information, और आपको ये पूरा हर एक पॉइंट आपको पढ़ना ही पढ़ना है ना। कभी भी ध्यान रखना, जब भी नोटिफिकेशन आए, फॉर्म फिलिंग हो, तो आपको ये सारे हर एक पॉइंट को अच्छे से पढ़ के जाना है। मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है आपको बता देता हूं, क्योंकि आप सभी को फॉर्म ऐसा नहीं कि कल से स्टार्ट हो जाए तो कल से फॉर्म फिलिंग स्टार्ट कर देना, नहीं बेटा, आराम से टाइम लेना, हर एक डॉक्यूमेंट के बारे में आप ध्यान से पढ़ना कि किस डेट से किस डेट के बीच में आपको डॉक्यूमेंट की बात कर रहा है, वो सारी चीजों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा ना। तो यहां पर इन्होंने बोला है, अगर हम बात करें यहां पर आपसे candidates waiting for the final result of prescribed educational technical qualification are not eligible. जो सबसे बड़ा डाउट होता है स्टूडेंट का, सबसे बड़ा जो डाउट होता है वो उन्होंने यहां पर क्लियर कर दिया है कि जो भी स्टूडेंट, ध्यान रखना, जो भी कैंडिडेट्स हैं वो वेटिंग फॉर फाइनल रिजल्ट, जो फाइनल रिजल्ट के लिए वेट कर रहा है और जिसकी डिग्री नहीं मिली है वो एलिजिबल नहीं है। ध्यान रखना, एलिजिबल नहीं है। आप एलिजिबल जो भी पास आउट हैं वो सारे आपके पास में एलिजिबल हो, जो परसुइंग स्टूडेंट है, फाइनल स्टूडेंट है, वो एलिजिबल नहीं है इसके अंदर। अगर हम बात करें इसके बाद में तो एलिजिबिलिटी के अंदर उन्होंने बोला हुआ है कि eligibility of the candidates with the provisional based detail furnished by the candidates in the online mode, जो RRB के अंदर जो भी आपके पास में एजुकेशन क्वालिफिकेशन और बोली होगी जिस पोस्ट के लिए, अगर आप वो फुलफिल करते हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और यहां पर जितने भी डॉक्यूमेंट्स है ध्यान रखना, डिग्री विग्री सभी की रिक्वायरमेंट होगी। अगर आपके पास में डिग्री नहीं है या डिग्री और आधार में कुछ भी नाम मिस्टेक है, बहुत बार ऐसा होता है ना कि हमारा आधार पे नाम कुछ अलग होता है, डिग्री में कुछ अलग लिखा होता है, तो ये सारी चीजें यहां पर ध्यान रखना। पहले भी जो नोटिफिकेशन आया था उसमें भी यही था और इसमें भी यही है कि अगर आपके डॉक्यूमेंट जो है वो फुलफिल कर दे पूरे, है ना, हर एक चीज अप टू डेट होनी चाहिए। डेट ऑफ बर्थ की बात करें, चाहे आप बात करोगे आपके नाम की बात करोगे, तो सब कुछ आपके पास में सेम रहना चाहिए डिग्री और आधार के अंदर, है ना। नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें मेडिकल फिटनेस जो है वो आपसे बोला गया है, यहां पर देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट एक आपके पास में ये और है मेडिकल फिटनेस के अंदर, उसने बोला है candidates who are found medically unsuitable for opted post shall not given any alternative appointment, है ना। यहां पर ध्यान रखना, अगर कोई भी आपके पास में अगर किसी मेडिकल सूटेबल नहीं है तो आपको नहीं रखा जाएगा, हो सकता है आपको एग्जाम देने के बाद में निकाल दिया जाए, ठीक है। तो ये सब उन्होंने बोला हुआ है। एज ध्यान रखना, एज 18 से लेकर 36 साल तक ऑलरेडी मैंने बता दिया है, 18 से 33 साल तक है, ठीक है। इसके अंदर जो है आपको रिलैक्सेशन है वो भी आपको दिया गया है। नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट, हम चलते हैं मेन जो है कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल है किस किस पोस्ट के अंदर, उस पर हम बात करते हैं ना। नेक्स्ट, ये सारी चीजें ऑलरेडी उन्होंने लिखी हुई है ऊपर के अंदर कि कौन कौन एलिजिबल है, कौन कौन एलिजिबल नहीं है। नेक्स्ट समझना, बाकी यहां पर आपको ये सारा दिया हुआ है कि जो भी आपके पास में स्टूडेंट है, स्टैंडर्ड मेडिकल फिटनेस की बात कर लेते हैं। चलिए मेडिकल फिटनेस की हम बात कर लेते हैं। मेडिकल फिटनेस में उन्होंने बोला हुआ है कि मेडिकल स्टैंडर्ड जो A3, B1, B2 ये कैटेगरी होती है, physical fit in all respect, ध्यान रखना आपके पास में फिटनेस जो विजन स्टैंडर्ड सबसे मेन चीज होती है आपकी विजन वाला जो है वो बहुत सारे स्टूडेंट के साथ दिक्कत होता है। तो उन्होंने बोला हुआ कि विजन में आपके पास में क्या होना चाहिए, विजन डिस्टेंस 6/9 6/9 विद और विदाउट ग्लास, कोई दिक्कत नहीं है, आप चश्मा लगाते हो चश्मा नहीं लगाते हो, लेकिन अगर आपके पास में 6/9 का आपके पास में विजन है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप एलिजिबल हो। नेक्स्ट ये बोला है the power of lenses not exceed 2D, ध्यान रखना आपका जो लेंसेज है उसके पावर 2D से ज्यादा एक्सीड नहीं करने चाहिए, ठीक है। नियर वर्जन जो है उन्होंने बोला हुआ है डिस्टेंस वर्जन दिया हुआ है, ये नियर वर्जन बोला हुआ है 0.6 0.6 विद और विदाउट ग्लासेस दोनों एलिजिबल हो। नेक्स्ट क्या होगा, must pass test for colour vision, colour blindness, ध्यान रखना, या फिर आपके पास में क्या होगा बाइनोकुलर विजन, नाइट विजन और मेसोपिक विजन जो है इन सभी के लिए वो टेस्ट पास आउट होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें B1 जो हमारे पास में है मेडिकल स्टैंडर्ड B1 और B2 के लिए वो डिस्टेंस वर्जन जो है 6/9 6/12 है, विद और विदाउट ग्लासेस है। चलिए विद और विदाउट ग्लासेस है और नियर विजन 0.6 लेकर 0.6 है। तो ये सारे आप देख लेना, क्योंकि जो भी स्टूडेंट जिसमें विजन में आ रहा होगा आप उसी के अकॉर्डिंग आप एलिजिबल होंगे। अगर आप इसमें फिट नहीं है तो आप इसमें एलिजिबल नहीं है। बाकी जो भी स्टूडेंट है आप सभी को पता है वो इंडिया का सिटीजन होना चाहिए, नेपाल का होना चाहिए, भूटान का होना चाहिए, तिब्बत रिफ्यूजी होना चाहिए, ये सभी को पता है। वैसे भी आपको पता है आप इंडिया के हो तो मैक्सिमम आप ही जो है इसको क्या करोगे, फॉर्म फिल करोगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें एज रिलैक्सेशन की है ना, तो रिलैक्सेशन अगर हम बात करें जो भी अपर लिमिट है 18 से लेकर 36 साल है, 18 से लेकर 33 साल है, उसमें SC ST के जो भी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 5 साल का रिलैक्सेशन है। नेक्स्ट OBC NCL जो नॉन क्रिमिनल के अंदर आते हैं वो 3 साल का उनके लिए रिलैक्सेशन है। एक्स सर्विसमैन जो है 3 साल, चाहे वो जनरल का हो चाहे EWS का हो, कोई दिक्कत नहीं। OBC NCL हो 6 साल का रिलैक्सेशन है। SC ST में 8 साल का रिलैक्सेशन है। लेकिन ध्यान रखना ex serviceman with at least of 6 month continue service after ठीक है, आपके पास 6 मंथ का आपके कंटिन्यूस सर्विस होनी चाहिए। नेक्स्ट, उसके बाद में आपसे बोला हुआ है कि यहां पर जो भी स्टूडेंट है आपके पास में PWBD का है, जनरल का, EWS का है, 10 साल, 13 साल, 15 साल, ये सारे रिलैक्सेशन जो है आपको प्रोवाइड किए हुए हैं। ठीक है, तो ये सारे रिलैक्सेशन जो है ये ध्यान रखना, ये किसके लिए था रिलैक्सेशन, तो ये जो रिलैक्सेशन है ये लेवल 5 की जो जॉब है आपके पास में, जो 1000 से ऊपर वैकेंसी 1000 प्लस, तो उनके लिए आपके पास में सिग्नल ग्रेड वाले के लिए ना, सिग्नल के लिए। इसी तरह का जो एज रिलैक्सेशन है वो ग्रेड थर्ड वालों के लिए भी है, 18 से लेकर 33 साल है, और उसमें भी लगभग आपके पास में देखोगे तो रिलैक्सेशन सेम ही आपको दिया गया है ना, सेम रिलैक्सेशन आपको दिया हुआ है। नेक्स्ट ध्यान रखना, जो भी आपके पास में अपर लिमिट, इन्होंने अपर लिमिट भी दे दी है, आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। इन्होंने बोल दिया है कि अगर जितने भी, ध्यान रखना समझना, तो यहां पर उन्होंने बोला हुआ है कि यहां पर आपकी जो एज है 18 से लेकर 36 है, तो ध्यान रखना upper limit of date of birth जो है आपके पास में क्या होनी चाहिए, ध्यान रखना 2 जनरल और EWS के लिए 2 जुलाई अगर हम बात करें, और 1988 से लेकर, और यहां पर OBC के लिए 1985 है और ये 1983 है आपके पास में, ये डेट आपके पास में होनी चाहिए। लोअर एज लिमिट जितनी भी है वो 1/7/2006 के बाद वाला जितने भी है वो एलिजिबल इसके अंदर नहीं होंगे, तो ये भी आपको लिखा हुआ है, ध्यान रखना इस चीज का भी आपको जो है वो ध्यान रखना है एज लिमिट के बारे में। बाकी देखो यार इतनी सारी वैकेंसीज आई हुई हैं बेटा, जितने भी स्टूडेंट है वो अच्छे से तैयारी कर लो, है ना, इस बार सिलेक्शन लेना है, ये श्योर एंड श्योर है, डिसाइड कर लो इस बार, है ना। बाकी एप्लीकेशन फीस की अगर हम बात करें तो देखो एप्लीकेशन फीस है 500 रुपए है, किसके लिए, all candidates except category mention in the section 2, जितना कैटेगरी मेंशन है उसके अलावा बाकी जितने भी उनको 500 रुपए हैं। अगर हम बात करें SC ST ex serviceman female है जितने भी है उन सभी को जो है वो 250 रुपए हैं आपके फॉर्म फीस के अंदर। लेकिन आप सभी को पता है कि जो भी EWS वाले हैं इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में आते हैं, बाद में उनको रिफंड कर दिया जाता है, ये सारी चीजें। चलिए नेक्स्ट, इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास जो भी आपके पास है EBC, और ये उन्होंने लिखा हुआ है the candidates EBC should not be confuse with the OBC and EWS। तो EBC आपको सभी को पता है इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास में आता है, तो उससे कंफ्यूज नहीं होना है, लिखा हुआ है। बाकी ये सारी चीजें, इतना बड़ा नोटिफिकेशन है, ये सब आपको क्या करना है वन बाय वन जो है आप पढ़ लें, और आप जहां पर भी जिस भी पोस्ट में आप अप्लाई करना चाहते हैं आप अप्लाई कर लें, क्योंकि बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है, हर एक चीज के बारे में आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। अगर हम बात करें यहां पर एग्जाम पैटर्न के बारे में, ध्यान रखना, अगर हम एग्जाम पैटर्न के बारे में अगर हम बात करें तो उन्होंने बोला हुआ है कि जो भी आपके पास में ध्यान रखना सिग्नल वाले के लिए, सिग्नल ग्रेड के लिए, तो ध्यान रखना जनरल अवेयरनेस है वो कितना होगा आपके पास में, वो 10 क्वेश्चन आएंगे। नेक्स्ट उसके बाद में जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के 15 क्वेश्चन आएंगे, कंप्यूटर का आएगा 20 क्वेश्चन आएगा, मैथमेटिक्स 20 और बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग वो 35 क्वेश्चन, यानी 100 क्वेश्चन का आपके पास में पेपर होगा। उसके बाद में एग्जाम पैटर्न के बारे में बात करें तो ध्यान रखना टोटल ड्यूरेशन कितना होगा, 90 मिनट्स का आपके पास में पेपर होगा, 90 मिनट का आपके पास में जो है पेपर होगा।
और ध्यान रखना जो भी PWBD में आते हैं उनको क्या होगा, 30 मिनट्स एक्स्ट्रा दिया जाएगा, ये आपसे बोला गया है। और 100 मार्क्स का आपका पेपर रहेगा। नेगेटिव मार्किंग जो है 1/3 आपके पास में होने वाली है इसके अंदर। और normalisation of the marks will be done on the CBT held in the multiple shift. अगर मल्टीपल शिफ्ट में होता है तो नॉर्मलाइजेशन भी होगा। मिनिमम मार्क्स जो है वो जनरल और EWS के लिए 40 मार्क्स चाहिए, OBC के लिए 30 मार्क्स है, SC के लिए 30 और ST के लिए 25 मार्क्स मिनिमम आपको लेकर जो है वो आने हैं। नेक्स्ट, इसके बाद में क्या होगा, marks scored in the CBT shall be counted for short listing the candidates for the further stage. आगे वाले स्टेज के लिए ध्यान रखना आपको यहां पर क्या करना होगा, मार्क्स जो भी मिलेंगे उसे जो भी आपको कट ऑफ होगी उसके अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन होगा। अगर सिलेबस की बात करें, ध्यान रखना ग्रेड थर्ड के लिए मैथमेटिक्स में सारे टॉपिक दे रखे हैं, बोर्ड मार्क्स। और ये अगर आपका जो पहले पेपर आया, जो पहले नोटिफिकेशन आया था, सिलेबस लगभग सेम ही है, सिलेबस देखोगे सेम ही है, बस थोड़ा सा क्या आपके पास में क्वेश्चन जो है उनका लेवल थोड़ा सा कम ज्यादा हो सकता है। अगर हम टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड में बात करें तो maths, general intelligence, general science और जनरल अवेयरनेस से उसका 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 मार्क्स के लिए आएगा। ठीक है, तो ये सारी चीजें आप यहां पर इंफॉर्मेशन आप पढ़ सकते हैं, क्लियर। और ये बाकी आपके पास में RRB की जो वेबसाइट है उसके बारे में सब कुछ बोला गया है। तो देखो इस नोटिफिकेशन को आप प्रॉपरली क्लियरली पढ़ लें, ठीक है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आप सभी के लिए है। और इसके बाद में हम इंतजार कर रहे हैं किसके लिए, RRB JE और SSC का। तो वो भी नोटिफिकेशन आपको ऑलरेडी कैलेंडर आउट हो चुका है और वो भी आने वाले टाइम में बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ध्यान रखना अच्छे से आपको हर एक इंफॉर्मेशन को पढ़ना है, उसके बाद में ही अपना फॉर्म जो है वो फिलअप करना है। इसके जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो भी आपको आगे आने वाले सेशंस में मैं आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा किन किन पॉइंटों पर ज्यादा ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो ये इंफॉर्मेशन दी आप सभी के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर, तब तक के लिए thank you so much.